वेलकम तो हर्फ, आप्रोजेक्ट आफ कॉंसेप्ट सल्यूशन्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो मैथामेटिक्स वन में केंटिनुवेशन है मैट्रेशिस की हमने पिछली बार पढ़े थे जो मैट्रेक्स मैट्रेशिस थे वो हमने टू क्रॉस टू की हद तक ही पड़े थे जिसका हमने अगर यह मैट्रेश ए है तो हमने ए इन्वर्स निकालना सिखा था जो कि पराबर था एर्ट जोएन्ट ए ओफ्ड एयर टिट्रमिनेंट फेथा होता ये था एमर्जर निकालते थे इन ड़नों को ए वन और फोर को आपस میں रिप्लेश करके और ट्री को साईन चेंज करके, उसके बाद हम डिटर्मिनेंट निकालते थे, निया इन्वर्स निकल जाजा था, लेकिन अगर आप एक 3 क्रॉस 3 मेट्रिक्स लेते हैं, पर एक्जेंपल, आपके पास ये एक मेट्रिक्स है, तो क्या ए इन्वर्स इस केस में निकालना इतना ही आसान है, जितना के 2 क्रॉस 2 केस में, तो जवाब है नहीं, क्यों क्योंकि इसके अंदर 3 क्रॉस 3 में आप इस तरीके से चेंजिंग्स नहीं कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको 3 क्रॉस 3 मेट्रिक्स के लिए माइनर्स निकालने होते हैं, माइनर्स से एक M मेट्रिक्स बनता है, सबसे पहले हम पहला माइनर निकालते हैं जिसको हम M11 कहते हैं यानि के रो वन और कॉलम वन अगर हम इसको कैंसल आउट करें तो हमार पास पहला माइनर यह आएगा जो के बनेगा 2331 और यह बराबर हो जाएगा 3 इंटू 26 6-3 is equals to 3 first माइनर उसके बाद आपके पास आजाता है second minor M12 जो के आप पास आजाता है पहली हमने row cancel की दूसरा column cancel किया तो हमारे पास आगया minimal 1, 3 is 0 तो minus 1 into 3 और 0 into 3 का कोई value नहीं तो minus 3 तीसरा माइनर हमारे पास आ जाता है row 1 और column 1 तो वो आ जाता है minus 1 2 1 और 0 तो वो आ जाएगा minus 1 उसके बाद हमारे पास minor है m21 जो के आप row 2 and column 1 cancel करेंगे तो 1 1 1 3 यह आपके पास आजाएगा 1 1 1 3 3 minus 1 is equals to 2 M22 आपके पास minor आएगा जो के आपका minor है यह row और यह column यह row और यह column 3 3 0 1 तो यह आपके पास आजाएगा 3 3 0 1 यह minor आजाएगा 9 के बराबर फिर आपके पास आजाएगा M23 row 2 column 3 3 1 0 1 3 1 0 1 तो यह आगया 3 के बराबर उसके पास आपका minor आजाएगा 3 1 यानि के row 3 column 1 row 3 column 1 यह आपके पास आजाएगा इसको आप row 3 column 1 sorry row 3 column 1 1 1 2 3 यह आपका next minor आगया 1 1 2 3 3 minus 2 which is equals to 1 M32 and M33 इसी similarly आपके यह minors भी निकलाएगे row 3 column 2 3 1 और 1 3 basically यह minus 1 है 3 minus 1 और 1 3 तो 9 plus 1 is equals to 10 and lastly जो आपके पास minor आएगा वो हैगा 3 1 minus 1 and 2 3 1 minus 1 and 2 6 plus 1 इसे बना जाएगा सारे minor आगए अब आप एक minor का main matrix बना लेंगे यहाँ आप M11 डादेंगे यहाँ M12 यहाँ M13 M21 M22 M23 M31 M32 M33 और यहाँ पर आप सारे minors रिक देंगे 3 minus 3 minus 1 2 9 3 1 10 and 7 उसके बाद आप co factors निकालेंगे co factors आप इस तरह निकालते हैं कि यहाँ plus minus plus minus plus minus plus minus plus जो plus वाले हम इसी तरह रहने देंगे लेकिन जो जो यहाँ पे यहाँ पे जो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे और यहाँ पे हैं कि इन चारों के हम science change करेंगे क्योंकि यहां पर minus लगा है तो इस तरह के आपके आपकrd पास को factor आजेंगे त्री यह हो जाएगा मैनस तो plus three minus यह minus 1 यह हो जाएगा minus 2 यह 9 ही रहेगा यह हो जाएगा minus 3 और यह आपके पास आजाएगा 1 इसी तरह यह 10 है तो यह minus 10 यह प्लस तो 7 यह आपके co factors आजाएंगे और अगर आप co factors का transpose ले लें यानि के row को column बना दें तो हमारे पास यह आजाएगा आपका adjoint इसी तरह यह adjoint आप यह put करेंगे और determinant से divide करेंगे तो आपके पास A inverse निकलाएगा thanks for joining concept solutions 3 cross 3 matrices के हवाले से कोई और सवाल हो तो ज़रूर concept solutions से राबता करें और on demand कुछ भी lecture हो तो आप ज़रूर बताएगा thank you